दोस्तों, आज फिर से हम आप सबका एक प्रॉब्लम का सलूशन लेकर के आए हैं। लोगों का शिकायत हमेशा रहता है कि मेरे मशीन में कटिंग का प्रॉब्लम है, मेरा मशीन में पेपर सही से नहीं कटता है। किसी का कहना होता है कि आगे से कटता है तो पीछे से नहीं, किसी का कहना होता है कि दाएँ से कटता है बाएँ से नहीं। तो आज हम इसी टॉपिक पर चर्चा करेंगे, तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। हेलो दोस्तों, नमस्कार, आप सबका बहुत बहुत स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। आज मैं आप सबके लिए फिर से एक नया टॉपिक पे नया वीडियो लेकर के आया हूं, जो कि आप लोग को बहुत पसंद आएंगे। दोस्तों, ये जो वीडियो बनाने का मकसद है ये ज़्यादातर उन नए लोगों के लिए है, क्योंकि नए लोगों को ज़्यादा ये समस्या होता है और नए लोग इस चीज़ से ज़्यादा परेशान होते हैं। तो ख़ास करके जो नए लोग हैं वो इस वीडियो को पूरा देखें ताकि उनकी प्रॉब्लम का सलूशन मिल जाए। आज हम एक ही टॉपिक पे चार पांच तरह का आपको क्लू देने वाले हैं और चार पांच तरह का आपको रास्ता बताएंगे जिससे कि आपका वो प्रॉब्लम दूर हो जाएगा। जैसे कि मशीन में कटिंग का प्रॉब्लम जो होता है, तो किन किन वजह से मशीन में कटिंग नहीं होता है, आज हम बिल्कुल एक्सप्लेन करके आपको बताएंगे डिटेल में, कि ताकि आप वो सारी परेशानियों को देख के अपने मशीन की कटिंग को सही से आप ठीक कर सकते हैं और अपने जो दोना प्लेट कटता है उसको सही से आप बना सकते हैं। क्योंकि अगर कटिंग नहीं होगा सही से तो माल फ्रेश नहीं निकलता, फिनिशिंग नहीं होता है। उसमें लोगों का शिकायत आता है कि ये प्रॉब्लम आ रहा है, वो प्रॉब्लम आ रहा है। तो चार पांच कारण होता है इसके, और सारे कारण को हम एकदम एक एक पॉइंट करके आपको बताएंगे और सारे पॉइंट पे आप ध्यान देना। और आपके भी अगर मशीन में ये प्रॉब्लम होता है, इस वीडियो को देख के और ये सब पॉइंट को नोट करके आप अपने मशीन को सही कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस करें, ताकि जब भी इस तरह का वीडियो अपलोड करें वो सबसे पहले आप तक पहुंचे। दोस्तों, पहला कारण जो होता है, अगर यदि आप Paper plate machine लगा रखे हैं और पेपर में कटिंग नहीं हो रहा है, तो ना कटिंग होने की वजह से पहला प्रॉब्लम क्या होता है कि जिस प्लेट पे हम डाई को रखते हैं, जैसे जो मशीन आता है तो उसमें किसी मशीन में नट बोल्ट पे होता है फिट प्लेट और किसी में स्प्रिंग के ऊपर होता है। तो जिस प्लेट पे हम डाई को रख के काटते हैं, थाली या प्लेट या दोना, तो वो प्लेट आपको हम दिखा देते हैं। ये जो प्लेट होता है, अगर यदि आपका चारों तरफ से एक बराबर नहीं होगा तब तक आपको प्रॉब्लम आएगा ही। तो आपको उसको ध्यान रखना है और बिल्कुल बारीकियों से प्लेट को सेट करना है, क्योंकि जब तक प्लेट नीचे से बराबर नहीं होगा चारों साइड से, तब तक कटिंग में प्रॉब्लम होगा। अगर यदि एक साइड भी थोड़ा सा भी झुका रहेगा प्लेट तो वो आपको कटिंग वहाँ पे नहीं होगा। और हम आपको ये सब दिखा रहे हैं कि कैसे आपको करना है। देख लीजिए, आप एक झाड़ू की तिल्ली ले लीजिएगा या फिर कोई सा भी सामान लीजिएगा, लेकिन झाड़ू का तिल्ली ज़्यादा बेस्ट होता है। उसको लेकर के आपको चारों कोना ऐसे नाप लेना है।
उसके बाद प्रॉब्लम क्या होता है कि जैसे कि मशीन जब नया आता है तो उसमें बेल्ट वगैरह लूज होता है, ठीक है। तो बेल्ट को भी आपको देखना होता है कि कैसे हमें बेल्ट को टाइट करना है, क्योंकि बेल्ट अगर यदि लूज रहेगा, आप ऊपर से दाब बढ़ाएंगे तो वो नीचे डाई पे जाके बैठ जाएगा, डाई एक दूसरे पर डाई बैठ जाएगा, मशीन जाम हो जाएगा और वो नहीं चलेगा। तो उसमें भी आपको प्रॉब्लम का सामना करना पड़ेगा। और अगर यदि आप इन सब चीज़ों को ध्यान रखेंगे तो आपका इस प्रॉब्लम नहीं होगा। तो बेल्ट को भी आपको टाइट करना है और कैसे टाइट करना है ये भी हम आपको दिखा देते हैं। देखिए, आपको इस तरह से ये जो दोनों नट दिख रहे हैं इसको आपको टाइट कर देना है, नीचे से खोल के ऊपर से टाइट करना है, ताकि आपका ये प्रॉब्लम जो है वो दूर हो जाएगा। दूसरा प्रॉब्लम हो गया। अब तीसरा प्रॉब्लम क्या होता है कि आप अगर नया भी डाई लेकर के आते हैं तो नया डाई आप लेकर के आए तो वो डाई में क्या होता है कि ट्रांसपोर्ट में जब डाई आता है तो ट्रांसपोर्ट वाले किसी भी सामान का इज्जत नहीं करते हैं, वहाँ पे फेंका फेंकी होता है, उठा पटक होता है, तो उसकी वजह से भी अगर डाई पे डाई पटकाता है तो कई जगह पे डाई का धार मुड़ जाता है, इसकी वजह से भी कटिंग नहीं होता है। तो डाई नया हो या पुराना हो, एक बार उसमें आप धार ज़रूर लगवा लें। और पुराने में, नया में तो ऐसे लगाना है, पुराना में कब लगाना है? पुराना में आपको एक लिमिट देखना होता है कि हम एक बार धार लगा के लाए तो उस डाई में हमारा कितना पीस निकल गया है, कितना माल कट चुका है। क्योंकि हम लोग एक टारगेट बना रखे हैं कि हम लोग थाली का डाई लगवाते हैं धार, तो एक बार धार लगवाते हैं तो उसमें मेरा सौ बोरा माल निकल जाता है, यानी कि एक लाख पत्तल कट जाता है। उसके बाद हमें धार लगवाना पड़ता है। तो हम ये अंदाज लगा रखे हैं कि सौ बोरा कटने के बाद हमें चेक नहीं करना है, उसको धार लगवाना ही पड़ेगा। तो इसी तरह से आपको भी अपने हर डाई पे एक टाइम बना लेना है, एक अंदाज़ लगा लेना है, उसको देख लेना कि कितना एक बार में कितना कटिंग होता है। उतना कटने के बाद आप उसको ज़रूर धार लगवा लें, तो आपको ये प्रॉब्लम का सामना नहीं करना पड़ेगा। क्योंकि मशीन जब चलता है तो उसमें टाइम टाइम पे धार भी डाई में लगवाना पड़ता है। उसके बाद एक और प्रॉब्लम है कि जब आप कंटिन्यू मशीन मशीन चला रहे हैं तो डाई हमारा ठीक कट रहा है, प्लेट जो है वो ठीक कट के आ रहा है। आप जब मशीन कंटिन्यू चला रहे हैं चला रहे हैं, उसके बाद धार ख़त्म हुआ, फिर आप गए धार लगवाने और धार लगवा के आए तो फिर क्या होता है कि धार लगवाने के बाद भी कटिंग नहीं होता है। तो उसमें लोग सोचते हैं कि हमें धार वाले ने सही से नहीं धार लगा के दिया है, इस वजह से मेरा कटिंग नहीं हो रहा है। लेकिन गलत हैं आप।
उस टाइम पे आपको पहले अपने पास में देखना है स्प्रिंग का, क्योंकि जो डाई के अंदर स्प्रिंग होता है उसको भी बीच बीच में छोटा करना पड़ता है। ज़्यादा दिन अगर यदि डाई चल गया हो आपका तो स्प्रिंग ज़्यादा दिन क्या, अगर दो चार बार धार लगवा चुके हैं डाई में तो उसमें आपको जो अंदर का स्प्रिंग होता है उसमें भी आपको थोड़ा सा छोटा करना पड़ता है उसको भी, क्योंकि जब तक दोनों का सेंटर नहीं मिलेगा तब तक वो चीज़ प्रॉब्लम आएगा ही। तो जब भी आप इस काम को करते हैं तो स्प्रिंग पे भी ध्यान रखें कि कहीं मेरा स्प्रिंग की वजह से तो कटिंग नहीं ख़राब हो रहा है, क्योंकि ज़्यादा बड़ा स्प्रिंग होगा तो भी कटिंग में प्रॉब्लम आएगा। उसके बाद अगर यदि आपका माल जो भी मंगवा रहे हैं आप, यदि वो माल गीला है, गीला होने की वजह से भी डाई में प्रॉब्लम आता है, वो नहीं कट पाता है। क्यों? क्योंकि माल गीला होता है तो धार पे असर ज़्यादा पड़ता है और वो ज़्यादा देर नहीं चल पाता है। थोड़ा देर ठीक चला, उसके बाद फिर वो कटिंग साफ़ नहीं आता है। तो माल को भी आपको ध्यान रखना है कि गीला माल ना चलाएं, गीला माल चलाने पे डाई में जल्दी प्रॉब्लम आता है। उसके बाद अगर यदि आप BOPP और पॉलिस्टर दोनों माल अगर काटते हैं तो BOPP का जो फिनिशिंग है वो तो सही आएगा, लेकिन पॉलिस्टर का फिनिशिंग नहीं आता है, क्योंकि पॉलिस्टर पेपर में कटिंग जो है वो सही से नहीं हो पाता है, इस वजह से वो डाई जल्दी ख़त्म होता है। और BOPP माल चलाने में डाई पे ज़्यादा असर पड़ता है और डाई जल्दी ख़राब होता है, क्योंकि BOPP का माल जो होता है वो मोटा हो या पतला हो, लेकिन उसको कटिंग में प्रॉब्लम होता ही होता है। उसके बाद आपका हीट पे भी आपको ध्यान रखना होगा कि हीट हमें कितना रखना है और जब मशीन हम चालू करते हैं तो उसको कितना देर हीट में छोड़ना चाहिए। क्योंकि कुछ लोग क्या करते हैं कि मशीन में हीट लगाए, दो मिनट चार मिनट बाद उसको चालू कर लिए और उसके बाद जब उसमें प्रॉब्लम आता है, कटिंग नहीं होता है, तो लोग परेशान होते हैं। तो आपको इस चीज़ का भी ध्यान रखना है कि जब भी मशीन चालू करते हैं तो आपको उसमें हीट जो है वो छोड़ना होता है कम से कम पंद्रह से बीस मिनट। अपने एक आप एक लिमिट बना लें, एक अंदाज़ बना लें कि जब भी हम मशीन चलाते हैं तो कौन सी डाई पे कितना देर हीट छोड़ना होता है। छो ज़्यादा छोटा डाई है तो वो आपको पंद्रह मिनट बहुत है, उसी हिसाब से बड़ा है तो बीस मिनट, पच्चीस मिनट, अठारह मिनट, ऐसे टाइम देख लें और टाइम देख के डाई में हीट लगाएं। जैसे हम लोग का है कि हम लोग पंद्रह मिनट छोटा डाई को छोड़ते हैं, पंद्रह से बीस मिनट, और जो बड़ा डाई होता है उसको हम लोग कम से कम पच्चीस तीस मिनट गर्म होने के लिए छोड़ते हैं स्टार्टिंग में, सुबह सुबह के टाइम में। तो ये हीटिंग पे भी प्रॉब्लम आती है हीटिंग की वजह से भी। और हीट जब भी करें मशीन को तो सुबह सुबह में फुल हीट करके ही मशीन को करें। जो कंट्रोलर होता है उसको नब्बे नब्बे पे छोड़ दे। उसके बाद जब आप चलाते हैं तो ऊपर वाला को कम कर सकते हैं और नीचे वाला को फुल रहने दें। तो उम्मीद है कि आपको इस वीडियो से बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। और अगर यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि जब भी इस तरह का वीडियो अपलोड करें वो सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।